नमस्कार, मैं डॉक्टर मधु गुप्ता। आज के इस हिंदी व्याख्यान माला में आप सबका हार्दिक स्वागत है। आज हम राष्ट्रकवि मैथिलीशरणगुप्त द्वारा रचित खंडकाव्य एक बहुत ही लोकप्रिय और प्रसिद्ध गीत सखि वे मुझसे कह के जाते पर विचार करेंगे और उसे समझेंगे। लेकिन इस गीत को समझने से पहले आइए थोड़ी इसकी पृष्ठभूमि पर नज़र डालते हैं। जैसा कि हम सब जानते हैं कि मैथिलीशरणगुप्त ने उन उपेक्षिता नारियों पर अपनी कलम चलाई जिन्हें काव्य में अपने तमाम त्याग और समर्पण के बाद भी वो गरिमा और वो स्थान प्राप्त नहीं हुआ था जो उन्हें होना चाहिए था, जैसे उर्मिला, यशोधरा, कैकेयी, मंथरा। यशोधरा खंड काव्य के केंद्र में सिद्धार्थ नहीं, यशोधरा हैं। और इसका पूर्वार्ध इतिहास प्रसिद्ध वह घटना है जिसे इतिहास में महाभिनिष्क्रमण के नाम से जाना जाता है। शाक्यवंशी राजकुमार सिद्धार्थ इस सांसारिक दुख और वेदना से मानव को, मानवता को मुक्ति दिलाने हेतु सत्य की खोज करना चाहते हैं और इस सत्य की खोज के लिए अपेक्षा है कठोर तपस्या की, जिसे वह गृह त्याग कर ही कर सकते हैं। सिद्धार्थ इस सत्य की खोज के लिए अपना गृह त्याग करते हैं, लेकिन यशोधरा का सामना करने की उनमें हिम्मत नहीं है। अतः वह रात को यशोधरा को और अपने पुत्र राहुल को सोता हुआ छोड़कर इस प्रसंग के उत्तरार्ध को कवि मैथिलीशरणगुप्त ने अपनी कल्पना की लेखनी से बड़ी मार्मिक अभिव्यंजना दी है। उन्होंने परित्यक्ता यशोधरा की विरह जनित पीड़ा को मार्मिक स्वर देते हुए उस स्वाभिमानी स्थिति, स्त्री के उच्च और दृढ़ व्यक्तित्व को हमारे सामने रखा। वस्तुतः यह खंड काव्य गद्य पद्य की मिश्रित शैली में लिखा गया है, जिसे चंपू काव्य के नाम से जानते हैं। और ये खंड काव्य एक चरित्र प्रधान काव्य है, जिसमें यशोधरा के चरित्र को पूरी गरिमा से महिमा मंडित किया है कवि मैथिलीशरण गुप्त ने। उनकी यशोधरा अनुरागिनी है, स्वाभिमानिनी है, न्यायप्रिय है और पतिव्रता धर्म को वो पूरी तल्लीनता और विश्वास के साथ निभा रही है। वह प्रोषित पति का नायिका यशोधरा वेदनामयी है, वात्सल्य उसमें भरा हुआ है, भारतीय संस्कृति के उच्च मूल्यों और आदर्शों से वो मंडित है, मानिनी है और उसका व्यक्तित्व काफी संयमी और दृढ़ता के साथ इस खंड काव्य में हमारे सामने आता है। उद्देश्य केवल यशोधरा के विरह पीड़ित पीड़ा को स्वर देना, उसको अभिव्यंजित करना ही नहीं है, साथ ही कवि मैथिलीशरण गुप्त भारतीय स्त्री की स्वाभिमानी प्रकृति और त्याग और समर्पण के जो भाव है उसको प्रकट करना चाहते हैं। और इसके साथ-साथ उनका एक उद्देश्य और परिलक्षित होता है। उन्होंने इस खंड काव्य में संन्यास के ऊपर गृहस्थ धर्म की श्रेष्ठता की प्रधानता देते हुए और इस सिद्धांत को प्रतिपादित किया है कि पति और पत्नी दोनों एक दूसरे के पूरक हैं, दोनों को एक दूसरे को अपने निर्णय और अपने कर्म क्षेत्र में सहभागिता के साथ चलना है, तभी गृहस्थ धर्म भी सफल होगा और शायद मानवता की सेवा भी भली भांति हो पाएगी। इस खंड काव्य में श्रृंगार रस के वियोग पक्ष को बड़ी उत्कृष्टता के साथ कवि मैथिलीशरण गुप्त ने प्रस्तुत किया है। साथ ही शांत रस, करुण रस और वात्सल्य रस का भी यथास्थान पूर्ण परिपाक मिलता है। इस काव्य की भाषा शुद्ध हिंदी की खड़ी बोली है तथा इसकी गीति काव्य शैली पर हमें छायावादी शिल्प झलक स्पष्ट रूप से परिलक्षित होती है। इस गीति काव्य में मृदुता और प्रभावशीलता देखते ही बनती है। शब्दों की पदमैत्री और छंद की यति गति गेयता और संगीतात्मकता के अनुकूल है। इस प्रकार ये खंड काव्य हिंदी लोक जगत में काफ़ी लोकप्रिय रहा, जन जन की जबान पे रहा और आज इसके हम एक प्रसिद्ध गीत का गीत का गान और व्याख्या करने जा रहे हैं। आशा है आपकी अपेक्षाओं पर खरी उतरूंगे। गीत है सखी वे मुझसे कह के जाते हैं। यशोधरा बड़ी वेदना के साथ, बड़े दुख और पीड़ा के साथ अपने भाव को अभिव्यक्त कर रही है कि सिद्ध हेतु स्वामी गए। उनके स्वामी का नाम है सिद्धार्थ। अभी वो सिद्ध नहीं हुए हैं, अभी वो सिद्धि प्राप्त करने के लिए गए हैं। एक मन में शिकायत लिए हुए है। वस्तुतः इस काव्य में यशोधरा की विरह व्यथा को तो व्यंजित किया ही है, लेकिन एक बहुत बड़ी चीज कि एक स्त्री का एक स्वाभिमान, एक उसका मान, एक उसका सम्मान होता है, उसका भी अपना एक अहम भाव होता है जिसका तुष्टि आवश्यक है, लेकिन वो तुष्टिकरण, वो स्वाभिमान, इसलिए यशोधरा के मन में एक शिकायत है कि सिद्धार्थ मुझे बिना कहे चोरी छिपे क्यों सत्य की खोज में चले गए? वो अपनी सखी से अपने भावों को बांट रही है और व्यथित होती हुई कह रही है कि सिद्धि हेतु स्वामी गए, यह गौरव की बात, ये तो बड़े गरिमा की बात है, ये तो मेरे लिए बड़े गर्व की बात है कि मेरे पति इतने महान उद्देश्य के लिए समर्पित हो रहे हैं। वो परिवार से ऊपर उठकर मानवता के लिए कुछ करना चाह रहे हैं, मानवता के दुखों को दूर करने के लिए वो कठोर तपस्या करना चाह रहे हैं। और उस कठोर तपस्या में वो चूँकि एकांत भाव से, समर्पित भाव से उस ज्ञान को प्राप्त कर सके, इसलिए वे एकांत चाहते हैं। तो ये तो बड़े गर्व और गौरव की बात है कि मेरे पति सिद्धि, लेकिन भाई, और ये लेकिन बहुत बड़ा लेकिन है। हमारे भारतीय संस्कृति में पत्नी को सहधर्मिणी कहा गया है। जब सात भावरें ली जाती हैं ना, तो सात वचन लिए दिए जाते हैं और उसमें कहा जाता है कि पति कोई भी काम करेगा, कोई धर्म का काम करेगा, कोई दान का काम करेगा, तो उसमें पत्नी की सहमति आवश्यक है। उसी उसी अधिकार की मांग करते हुए यशोधरा शिकायत कर रही है कि वो गए, लेकिन चोरी चोरी क्यों गए? इतना अच्छा काम करने जा रहे हैं, लेकिन चोरी चोरी मुझे बिना कहे चले गए। इससे मुझे थोड़ा सा ऐसा लग रहा है जैसे मेरे में कुछ हीन भावना आ रही है कि क्या मैं उनको रोक लेती, क्या मैं उनके इस महान कार्य में उनका साथ नहीं देती। ये मेरे दिल को बहुत बड़ा दुख है। मुझे दुख इस बात का तो है कि मेरे पति मेरे साथ नहीं है, वो तो वियोग की घड़ियाँ मैं सह लूँगी, मेरे ऊपर एक बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी है, मेरे पास मेरा पुत्र है, मैं उसको पालन पोषण करूँगी उसका। लेकिन ये कितना बड़ा आघात है, ये मेरे स्वाभिमान पर कितना बड़ा प्रश्न चिन्ह है कि वो मुझे सोता हुआ छोड़कर अकेले चले गए बिना कुछ कहे सुने। आगे वो कहती है कि सखी वो मुझसे कहकर जाते तो कह, तू ही बता, तू मुझे इतना जानती है, क्या मैं उन्हें रोक लेती, क्या मैं उनके पथ की बाधा बन जाती, क्या मैं इन महान कार्य, क्या सिद्धार्थ ने मुझे इतना कमज़ोर समझ रखा था, इतना संकुचित और इतनी संकीर्ण विचारधारा वाला समझ रखा था कि केवल मैं व्यक्तिगत हितों के लिए जीऊँगी, केवल अपने परिवार के लिए जीऊँगी? क्या मेरा मानवता और राष्ट्र के प्रति क्या कोई धर्म नहीं है? तो यदि वो मुझसे कहकर जाते तो सखी एक तुष्ट भावना होती मेरे मन में, मैं अपने आप को गौरवान्वित फील करती कि मैं ऐसे पति की पत्नी हूँ जो मानवता की सेवा के लिए अपने व्यक्तिगत स्वार्थों को, अपने तुच्छ सांसारिक सुखों को छोड़कर और मानवता की सेवा के लिए गए। लेकिन इतने बड़े काम के लिए जाने के जाने के लिए उन्हें चोरी चोरी जाने की जरूरत नहीं थी, उन्हें मेरे से कहकर जाते वो मेरे से बात करते, पूछते और मुझे अपना सहभागी बनाते। तो मुझे अपनी पग बाधा नहीं पाते वो, मैं उनके पथ में बाधा नहीं बनती, बल्कि मैं उनका सहयोग ही करती। आगे वो कह रही है, मुझको बहुत उन्होंने माना, फिर भी क्या पूरा पहचाना। यशोधरा सिद्धार्थ ने मुझे मेरे गुणों को देखकर या मेरे रूप यौवन को देखकर मुझे बड़ा मान दिया, सम्मान दिया, प्रेम दिया, पत्नी का दर्जा दिया, समाज में एक गरिमापूर्ण स्थान दिया। बहुत मानते थे वो मुझे। लेकिन आज मुझे ऐसा लग रहा है कि उन्होंने मुझे केवल बाह्य दृष्टि से ही पहचाना, मेरे अंतर को तो वो पहचान ही नहीं पाए, मेरे हृदय को तो वो छू ही नहीं पाए, मेरे हृदयगत भावनाओं को वो समझ ही नहीं पाए। यदि समझते ना तो वो मुझे इस तरीके से बिना कहे इतने महान कार्य के लिए जानते कि मानवता समर्पण की भावना मेरे अंदर भी है और मैं अपने पति के जिस चीज से मेरे पति को सुख और उनके जीवन के उद्देश्य में सफलता मिले, मैं उसमें बाधा नहीं बनूंगी, बल्कि अपने पति के हर काम में मैं सहभागी बनूंगी। ये उन्होंने मुझे नहीं पहचाना। मैंने मुख्य उसी को जाना जो वे मन में लाते, लेकिन मैं उनकी मन की भावनाओं को सब समझती थी। मैं उन्हें उनको बाहर से भी पहचाना और अंदर से भी पहचाना, लेकिन सिद्धार्थ ने मुझे पूरी तरीके से नहीं जाना। उन्होंने मेरी योग्यता को नहीं पहचाना, मेरी क्षमता को नहीं जाना और इस तरीके से मुझे बिना कहे सुने रात को छोड़कर सत्य की खोज में निकल पड़े। सखी वे मुझसे कहकर जाते तो मुझे एक गर्व और गरिमा की अनुभूति होती। आगे वो कह रही है कि स्वयं सुसज्जित करके क्षण में प्रियतम को प्राणों के पण में हम ही भेज देती हैं रण में क्षात्र धर्म के नाते, सखी वे मुझसे कह कर जाते। यहाँ यशोधरा इंगित कर रही है, भारतीय नारी के उत्क्षात्र धर्म की ओर संकेत कर रही है, जहां पत्नियां अपने पति को केसरिया बाना पहना के और तिलक करके युद्ध में अपने प्राणों की बाजी लगाने के लिए हंसते हंसते भेज देती हैं। तो क्या मैं सिद्धार्थ को रोक लेती इस महान काम पे जाने के लिए? और हम सब जानते हैं, न जाने कितनी स्त्रियां और नारियां हैं हमारे भारत में जिन्होंने अपने पति को, आपके सामने उदाहरण है हाड़ा रानी का, रानी पद्मिनी का, अनेकों उदाहरण हैं।
पति को शस्त्र और अस्त्रों से सुसज्जित करके और ये जानते हुए कि युद्ध में उनकी प्राणों पर संकट आ सकता है, लेकिन फिर भी हम हंसते हंसते प्राणों की बाजी लगाने के लिए उनको रण क्षेत्र में भेज दिया करती है। वो हमें बहुत प्रिय होते हैं, लेकिन हमारे लिए राष्ट्र धर्म, मानवता का धर्म ज़्यादा ऊंचा है, इसलिए हम उनकी पथ में बाधा नहीं बनते, रोड़ा नहीं बनते, बल्कि हंसते हंसते उनको प्रेरित करते हुए, उनको उद्बोधित करते हुए, उनको पूरे प्रेम और वात्सल्य के साथ, सुरक्षा और विश्वास के साथ रण के मैदान में भेज दिया करती हैं। तो क्या मैं क्षत्राणी नहीं हूं? मैं भी तो क्षत्राणी हूं। मैं भी गौतम बुद्ध को, सिद्धार्थ को सिद्धि पे जाने के लिए, सिद्धि प्राप्त करने के लिए नहीं रोकती, बल्कि मैं उनको हंसते हंसते भेज देती। आगे वो कह रही हैं, हुआ ना यह भी भाग्य भागा, किस पर विफल गर्व अब जागा, जिसने अपनाया था त्यागा, रहे स्मरण ही आते, सखी वे मुझसे कह के जाते। यशोधरा को बड़ा पश्चाताप हो रहा है, पछतावा हो रहा है, पश्चाताप नहीं पछतावा हो रहा है कि मैं कैसी क्षत्राणी हूं जिसको ये अवसर भी प्राप्त नहीं हुआ कि मैं अपने पति को एक महान उद्देश्य के लिए प्रयाण करने से पहले उन्हें विदा कर पाती। ये भाग्य भी मेरे साथ खेल खेल गया। तो मैं अपने जीवन को कैसे सफल मानूं? मेरे मन में तो अब ये गर्व भी नहीं है कि मैंने एक सफल क्षत्राणी का जीवन जिया है। मुझे तो अपना जीवन असफल और विफल ही लग रहा है, क्योंकि जिस व्यक्ति ने मुझे भरे स्वयंवर में अपनाया था, अपने अर्धांगिनी बनाकर सहधर्मिणी बनाया था, उसी पति ने आज मुझे त्याग दिया है और मैं परित्यक्ता का जीवन जी रही हूँ। और इस जीवन में अब मुझे केवल मेरी जो अतीत की मधुर स्मृतियां हैं, वो मधुर स्मृतियां ही मेरे साथ रह गई हैं। मैं केवल उन्हीं स्मृतियों के सहारे अब जीवन जी रही हूँ। और आज मेरे मन में घनी वेदना है, उस वेदना की अनुभूति है। और वेदना इस बात की नहीं है कि पति चले गए हैं, वेदना इस बात की है कि सखी वह मुझसे कहकर जाते।
आगे देखिए आप, भारतीय नारी की पतिव्रता धर्म की कितनी उच्च झलक हमको इन आगामी पंक्तियों में देखने को मिल रही है। वो पति से उसके मन में एक खिन्नता है, एक असंतोष है अपने पति के लिए कि पति ने उसको इस योग्य नहीं माना कि वह अपने निर्णय में उस पत्नी को शामिल करते। निर्णय लिया और उस निर्णय को लागू भी कर लिया अपने जीवन में और पत्नी को भनक तक नहीं लगी। बेटा यहाँ मैं एक बात कहना चाहूँगी, वाकई परिवार, यहाँ मैं परिवार की बात करना चाहूँगी आपके साथ में कि पति पत्नी से मिलकर परिवार बनता है, लेकिन पति पत्नी को एक दूसरे की भावनाओं को, कोमल भावनाओं को बहुत ही ध्यान से रखना है। यदि हमें एक दूसरे के मन में उतरना है ना, उन्हें अपना सहभागी बनाना होगा हर निर्णय में, हर कर्म में। और यशोधरा को यही कष्ट है कि सिद्धार्थ ने अपने कर्म क्षेत्र में उसको सहभागी नहीं बनाया, खुद भी एकाकी होके चले गए और मुझे भी एकाकी होकर छोड़ दिया। लेकिन यहाँ भी वो अपने पति को दोष मुक्त करना चाहती है। देखिए सकारात्मकता देखिए, पॉजिटिव एटीट्यूड देखिए। वो अपने पति से खुद शिकायत कर रही है, लेकिन उसके व्यक्तित्व पे कोई प्रश्न चिन्ह नहीं लगाना चाह रही। वो खोज रही है, ढूंढ रही है वो कारण कि क्या वो कारण रहा होगा कि सिद्धार्थ यशोधरा को बिना कहे सुने और सत्य की खोज में चले गए। तो उसके दिमाग में एक कारण आया, ये नयन उन्हें हैं निष्ठुर कहते, ये मेरी जो आंखें हैं, ये मेरे जो नयन हैं, कहते हैं कि वो मुझे छोड़ के चले गए हैं, कितने निष्ठुर हैं, छोड़ चले गए हैं। तो आंसू बहते, वो कह रहे कि शायद सिद्धार्थ ने चुपचाप चले जाने का निर्णय इसलिए लिया होगा कि सिद्धार्थ को लगा होगा कि जब मैं निष्क्रमण करूंगा, घर से, घर का त्याग करूंगा, तो यशोधरा मुझसे बहुत प्रेम करती है, निश्चित रूप से मुझसे बिछड़ते हुए उसकी आंखों में आंसू आ जाएंगे। और सिद्धार्थ चूंकि यशोधरा से बहुत प्रेम करते थे, वो यशोधरा की आंखों में आंसू को सहन नहीं कर पाते और तब वो उनके लिए घर छोड़ना बहुत मुश्किल हो जाता। तो यशोधरा कह रही है वो तो बहुत दयावान है, उनका हृदय तो दया से भरा हुआ है, वो कैसे सहते मेरे आंसुओं को। देखो यहाँ उन्होंने अपने पति को बिल्कुल साफ बरी कर दिया है कि गौ कि सिद्धार्थ क्यों छोड़ के चले गए। वो इसलिए छोड़ के चले गए कि जाते समय मेरी आंखों में आंसू आ जाते, उन वो आंसुओं को सहन नहीं कर पाते और शायद वो गृह त्याग <clears throat> नहीं कर पाते, इसलिए शायद उन्होंने मेरे पे तरस खाया, मुझ पर दया की।
कि वो मुझे रोने नहीं देंगे और वो मुझे सोता हुआ छोड़कर चले गए। ये तरस खाते हुए कि जब ये जागेगी, जब इसे ये भान होगा कि इसका पति, पति छोड़कर चला गया है, तो ये किस कदर होगी। ये तरस खाते हुए वो चले गए। लेकिन सखी, मैं फिर मेरे मन का जो कष्ट है, जो मेरे मन में एक शूल सा गड़ा हुआ है, जो मेरे स्वाभिमान को छेद रहा है, वो ये प्रश्न है, सखी वे मुझसे कह के जाते। तो देखिए मैं उनको हंसते हंसते विदा करती, कैसे मैं बताती कि मैं भी क्षत्राणी हूं और उनकी राह में कभी बाधा नहीं बनूंगी। आगे यशोधरा कह रही है, जाएं, इस शब्द में देखिए जाएं, स्वतंत्रता की बात कि पति के जीवन का जो उद्देश्य है वो उसे पूरा करें, जाएं, करें, मैं उनके निर्णय को स्वीकार करती, जाएं, सिद्धि पाएं, उनको जाना चाहिए था। यदि उनका मन इस संसार को दुखों से मुक्त करने के लिए, सत्य की खोज करने के लिए आतुर था, तो वो जाते, जरूर जाते, मैं उन्हें नहीं रोकती, सिद्धि पाते। मैं अभी भी यही शुभकामना कर रही हूं कि मेरे पति गए हैं और उनको उनके उद्देश्य में पूरी सफलता मिले, वो सिद्धि प्राप्त करें और इस संसार को दुखों से मुक्त कराएं और खुद संतुष्ट हों, सुखी हों, क्योंकि खुद सिद्धार्थ बड़े पीड़ित थे इस बात से कि पूरी कायनात, पूरा संसार, पूरी दुनिया, पूरा जगत दुखों में डूबा हुआ है। उन्होंने वो दृश्य देखे थे जरा के, मृत्यु के, बुढ़ापे के और बीमारी के। उन्होंने देखा था कि दुनिया किस तरीके से दुखों में डूबी हुई है और उनके दुखों को कैसे दूर करूं। इस व्यथा से वो व्यथित रहते थे। तो यशोधरा कह रही है कि मैं चाहती हूं कि वो जाते और सिद्धि पाते और उनकी वो व्यथा दूर होती कि वो संसार को दुखों से मुक्त दिलाकर उनको सत्य का मार्ग दिखला रहे हैं। इसलिए मैं आज भी ये प्रार्थना कर रही हूं ईश्वर से और उनके पास अपना ये संदेश भेज रही हूं कि वो सिद्धि पाएं और मेरी बात को याद करके कभी दुखी ना हो, कभी।
ये चिंता ना रहे कि यशोधरा घर में कैसी होगी, वो दुख से मुक्त हो जाएं और संसार को सुखी करने के लिए सत्य की प्राप्ति करें। उपालंब उपालंब दूं मैं किस मुख से, मैं किस मुख से उनको उलाहना दूं? वो बहुत अच्छे काम के लिए गए हैं, मैं उनको उलाहना नहीं देना चाहती, मैं उन्हें ताना देना नहीं चाहती कि आपने अपने पति को मान, अपनी पत्नी को मान नहीं दिया, सम्मान नहीं दिया, उनके स्वाभिमान को चोट पहुंचाई। मैं किस मुंह से उपालंब दूं? एक्चुअल में बेटा, जहां अधिकार होता है ना, वहां ताना दिया जाता है। लेकिन गौतम ने तो, सिद्धार्थ ने तो यशोधरा को इस अधिकार से ही वंचित कर दिया कि वो सिद्धार्थ को ताना भी दे सके कि तुम क्यों जा रहे हो, तो इसलिए वो ताना भी नहीं देना चाह रही है। लेकिन एक बात कह रही है वो कि यदि वो मुझसे कहकर जाते कि मैं सत्य की खोज के लिए जा रहा हूं, तो मैं न केवल उनको हंसते हंसते विदा करती, बल्कि आज वो मुझे और भी ज्यादा प्रिय लगते। यशोदा यशोधरा सिद्धार्थ से बहुत प्यार करती है, बहुत प्रेम करती है। पत्नी धर्म, पत्नी पति प्रेम उसके अंदर कूट कूट के भरा हुआ है। लेकिन उसने स्पष्ट शब्दों में कहा है कि उस सूरत में मैं सिद्धार्थ से और भी अधिक प्रेम करती, वो मुझे और ज्यादा रुचते, वो मेरी वो मेरे लिए पूजा पूज्य बन जाते, यदि मुझे अपनी सहधर्मिणी मानते हुए अपने इस निर्णय में मुझे शामिल कर लेते कि वह गृह त्याग कर सत्य की खोज के लिए जाना चाहते हैं, तो सखी वो मुझसे मुझे और भी ज्यादा प्रिय लगते। आगे यशोधरा अपने आप को संतुष्ट करते हुए कह रही है, अपने आप को सांत्वना देते हुए कह रही है कि गए लौट भी वे आवेंगे, गए हैं वो, लौट के भी आएंगे। उसे पूरा विश्वास है कि उसका सिद्धार्थ सिद्धि ही लेकर आएगा, उसका सिद्धार्थ बुद्ध बनकर आएगा, लौट कर आएंगे वो। उनको उसको अपने पति की क्षमता पर, योग्यता पर पूरा विश्वास है। और कह रही है वो कि कुछ अपूर्व अनुपम लावेंगे, असफल होकर नहीं आएंगे, कुछ ऐसा लेकर आएंगे जो पूर्व में कभी नहीं घटा, यानी कि इस दुनिया को दुख से दूर करने का रास्ता निकाल कर लेकर आएंगे वो।
ऐसा अनुपम लेकर आएँगे जिसकी तुलना किसी से नहीं की जा सकती। और लेकर आए, हम सब जानते हैं इतिहास में, हम सब जानते हैं कि गौतम बुद्ध ने चार आर्य सत्य का संदेश दिया, अष्टांगिक मार्ग बताए, दुनिया को दुख से दूर होने की राह दिखाई। तो यशोधरा को पूरा विश्वास है कि वो लौट कर आएँगे और अपना अपूर्व और अनुपम उपहार इस दुनिया को देंगे, जो बहुत ही अनोखा होगा वो संदेश। लेकिन जब वो लौट कर आएँगे तो मैं उनका अभिनंदन कैसे करूंगी, मैं उनका स्वागत कैसे करूंगी? यहाँ फिर एक प्रश्न उठता है, यदि वो मुझसे कहकर जाते, मुझे उन्होंने ये अधिकार दिया होता, अपनी सहधर्मिणी माना होता, अपने निर्णय में मुझे सहभागी बनाया होता, तो जब वह लौट कर आते ना, तो मैं उनका अभिनंदन बहुत ही गर्व और गौरव के साथ अपना मस्तक ऊंचा करके करती। लेकिन अब मैं उनका अभिनंदन और उनका स्वागत कैसे करूंगी? क्या वे मेरे प्राणों को रोता हुआ पाएंगे? जब वो लौट कर आएंगे अनुभूति में डूबी रहूंगी या गाते गाते मैं उनका अभिनंदन करूंगी? अब ये प्रश्न तो अनुत्तरित ही रहा है कि यशोधरा गौतम के लौटने पर उसका अभिनंदन कैसे करेगी। लेकिन हाँ, उसको यह तो बड़ा पछतावा है ही कि सखी वो मुझसे कहकर जाते तो मैं उन्हें बड़े हर्ष के साथ, गर्व के साथ हंसते हंसते विदा करती। वो मुझे अपने पथ में बाधा या मुश्किल या रोड़ा बनते हुए नहीं देखते, बल्कि मैं उनका सहारा बन जाती। वस्तुतः इस खंड काव्य में मैथिलीशरण गुप्त ने यशोधरा के विवशता और पुरुष की स्वार्थपरता पर चोट की है, महीन सी चोट की है और इस बात को समझाने की कोशिश की है कि भारतीय नारी का गौरव और गरिमा उसकी महिमा पर, उसके स्वाभिमान पर, उसके मान पर, उसके अहम पर कोई चोट नहीं आनी चाहिए। उसे वो मान और सम्मान मिलना चाहिए जो एक सहधर्मिणी को, अर्धांगिनी को मिलता है। सम्मान से वंचित रखा। उसी की एक विनम्र शिकायत, एक विनम्र अर्जी इस कविता में यशोधरा के द्वारा लगाई गई है और उस क्षत्राणी के त्याग और उत्सर्ग को सहज भाव से अंकित करते हुए मैथिलीशरण गुप्त ने न केवल यशोधरा की मनोव्यथा को मार्मिक रूप से चित्रित किया है, वरन एक संदेश भी छोड़ा है समाज के लिए, पुरुष वर्ग के लिए कि पत्नी को सहधर्मिणी होने का सुख देना ही चाहिए। यह उसका अधिकार है और पुरुष को उस अधिकार से उसे वंचित नहीं करना चाहिए। तो यह था वह गीत सखि वे मुझसे कह के जाते। मैंने कोशिश की आपको उसके मनोभावों को समझाने की, इस गीत का विश्लेषण करने की। यदि आपके पास इससे संबंधित कोई भी प्रश्न है तो निसंकोच आप मुझे अपने प्रश्न भेज सकते हैं। मैं कोशिश करूंगी।